Hello and welcome to online Adda for study one for learning. दोस्तों स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात करें B.Ed Vs BTC मामले पर एक बड़ी अपडेट के बारे में। B.Ed और बीटीसी को लेकर आए दिन कोर्ट के माध्यम से कोई ना कोई ऑर्डर यहाँ पर जारी किया जा रहा है, क्योंकि लगातार B.Ed Vs BTC मामले पर सुनवाइयाँ जारी हैं। ये इसलिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण होते जा रहे हैं क्योंकि B.Ed और बीटीसी का जो मामला है पूरे देश के लिए बन चुका है और अब इसमें कोर्ट कोई भी आदेश देती है वो आदेश सभी B.Ed और बीटीसी अभ्यर्थियों के लिए उतना ही महत्वपूर्ण है जितना कोर्ट की तरफ से जहां के लिए दिया गया है। अब एक बार फिर से B.Ed Vs BTC मामले पर एक नए कोर्ट की ऑर्डर की बात की जाए उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें, जिससे कि आपको रियल ऑथेंटिक जानकारी मिलती रहे। मैं आपको वही जानकारियां देता हूं जो कोर्ट के माध्यम से देखने के लिए मिलती हैं और B.Ed Vs BTC पर कोर्ट में चल रही है ऑथेंटिक जानकारी। वैसे तो B.Ed करने वाले अभ्यर्थियों के माध्यम से धरना प्रदर्शन भी किया जा रहा है, जिसकी जानकारी मैंने आप सभी को पहले भी दी है कि आज से अभ्यर्थी दिल्ली में एक बड़े प्रदर्शन की तैयारी कर रहे हैं। जंतर मंतर पर देखना ये होगा कि वहां पर कितनी बड़ी संख्या में अभ्यर्थी जाते हैं, क्योंकि अब B.Ed करने वाले अभ्यर्थी धीरे धीरे कहीं ना कहीं डिमोटिवेट होने शुरू हो गए, क्योंकि उनको लग रहा है कि सरकार कुछ करेगी नहीं। लेकिन गलती इसमें उनकी भी है कि जब तक वो खुद नहीं कुछ करेंगे तो सरकार तो उनके लिए क्या ही करेगी। फिलहाल मुद्दे पे आ जाते हैं। मुद्दा है B.Ed Vs BTC पर नए ऑर्डर के बारे में। दोस्तों B.Ed Vs BTC पर रोज आपको सुनवाइयाँ देखने के लिए मिल रही हैं। कल भी एक सुनवाई हुई, आज भी कुछ सुनवाई होने वाली है। उत्तर प्रदेश में भी सुनवाई है, अलग अलग राज्यों में भी सुनवाई है, क्योंकि भारत के अंदर 28 स्टेट हैं और 8 यूटीज हैं। कुल मिलाकर यूटी स्टेट की बात की है तो 36 हैं। सभी जगह जगह अपने अपने नियम व कानून लगे हुए हैं। लेकिन सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर आ जाने के बाद ये सभी कंफ्यूज है कि B.Ed Vs BTC पर सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर को कब से लागू किया जाए। अभी तक तो ये कंफ्यूजन देखने के लिए मिल रहा था कि ऑर्डर को 11 अगस्त 2023 से लागू कर दें या फिर ऑर्डर को आप सभी के 11 अगस्त से ना करके 25 नवंबर 2021 से लागू कर दें, क्योंकि यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने गजट को रद्द किया था और पहली बार गजट रद्द हुआ था राजस्थान हाई कोर्ट की तरफ से। और जो NCTE के माध्यम से अपना जो गजट के रद्द करने के संबंध में सभी राज्यों को नोटिस भेजा था वो 4 सितंबर 2023 को भेजा गया था। लेकिन इन सब के बीच में सबसे पहली तारीख देखने के लिए मिलती है 28 जून 2018, जिसके आधार पर सभी B.Ed करने वाले अभ्यर्थी हर एक राज्य में एलिजिबल हुए थे, उनको नौकरी दी गई थी। लेकिन अब सवाल यह है कि B.Ed Vs BTC का ऑर्डर कब से लागू होगा, क्योंकि इस मामले पर कोर्ट की तरफ से कल फिर से सुनवाई की जाती है और इस सुनवाई में कोर्ट के माध्यम से एक तल्ख टिप्पणी हम कह सकते हैं जो कि B.Ed के लिए की गई, क्योंकि यहाँ B.Ed करने वाले अभ्यर्थियों को नौकरी दी गई। हम यहाँ बात करें एमपी को लेकर। एमपी में जब इस मामले पर सुनवाई देखने के लिए मिलती है B.Ed Vs BTC मामले पर, तो जो वहाँ के B.Ed करने वाले अभ्यर्थी हैं उन्होंने याचिका दाखिल की है और उनके अधिवक्ता कहते हैं कि B.Ed करने वाले अभ्यर्थियों को नौकरी में बनाकर रखा जाए, क्योंकि मध्य प्रदेश की जो शिक्षा विभाग की नियमावली है उसके आधार पर पूरे तरीके से वैलिड है। तो इस पर कोर्ट के माध्यम से अपनी तल्ख टिप्पणी की जाती है। उनका कहना यह है कि जब गजट ही रद्द हो चुका है तो भर्ती तो वैसे भी अमान्य हो जाती है और शिक्षा विभाग के माध्यम से NCTE के 28 जून 2018 के नोटिफिकेशन को ध्यान में रखकर बनाई गई सभी राज्यों की नियमावली भी अमान्य हो जाती हैं, क्योंकि NCTE हो या फिर कोई भी राज्य हो, जो फॉलो करेगी वो NCTE को करेगी। अब NCTE ने नोटिस जारी किया, सभी राज्यों ने संशोधन कर दिए B.Ed को लेकर। अब जिन्होंने नहीं किए थे उनको लेकर B.Ed अभ्यर्थियों ने धरना प्रदर्शन या कोर्ट में जाकर करवा दिए। लेकिन जैसे ही NCTE का गजट रद्द होता है उसके बाद में कोर्ट का कहना यह है कि जो भर्तियों के लिए बनाई गई नियमावली हैं वो भी यहाँ पर अमान्य हो जाती हैं और ऐसे में वो भर्ती भी अमान्य हो जाती है। अब यह सवाल देखने के लिए मिलता है कि एमपी के अंदर चयनित हुए B.Ed अभ्यर्थियों की नौकरी बनी रहेगी या उनको नौकरी से हटाया जाएगा। मुद्दा सिर्फ इतना सा है। लेकिन कल कोर्ट के माध्यम से ऐसी टिप्पणी किए जाने के बाद छात्रों के मन में एक सवाल आने लगा, तो क्या ऑर्डर 28 जून 2018 से लागू होगा? क्योंकि कोर्ट ने यहाँ पे सीधा कहा कि जब गजट रद्द हो गया तो भर्ती भी अमान्य हो गई। असल में एमपी के अंदर जो मामला था वो ये था कि वहाँ पे अभ्यर्थियों को जो नियुक्ति पत्र दिए जाते हैं वो कोर्ट के अंतिम आदेश के अधीन रख दिए जाते हैं। इसी वजह से उनकी नौकरी को लेकर यहाँ सवाल खड़े किए गए हैं। ऐसे तो बहुत सारी भर्तियाँ हुई हैं, जैसे कि आपके उत्तर प्रदेश में उनहत्तर हज़ार भी हुई है। अभी उनहत्तर हज़ार को लेकर अभ्यर्थी कोर्ट तो गए हैं, आज सुनवाई भी होने वाली है, लेकिन अभी उस पर इतना खतरा नहीं है जब तक कोर्ट कोई आदेश नहीं दे देती है, जैसे कि एमपी के अंदर है, क्योंकि उनकी जो नियुक्ति थी वो B.Ed के B.Ed Vs BTC order के अधीन थी। इसी वजह से उनको नियुक्ति तो दे दी गई, लेकिन ऑर्डर आने के बाद अब हटाए जाने की मांग शुरू हो गई। उन्होंने शिक्षा नियमावली दिखा दी, लेकिन शिक्षा नियमावली 28 जून 2018 के नोटिफिकेशन के आधार पर जारी की गई थी। इसीलिए कल कोर्ट ने कहा कि यहाँ पर जब वो 28 जून 2018 का नोटिफिकेशन रद्द हो जाता है तो जो नियमावली बनाई जाती है शिक्षा विभाग की वो भी रद्द हो जाती है। तो सवाल जो था कि क्या 28 जून 2018 से किसी ऑर्डर को लागू किया जा सकता है, किसी किसी केस के अंदर कोर्ट लागू कर देती है जहां पर फंडामेंटल राइट्स का उल्लंघन पाया जाता है। अब ये चीज़ तो उनहत्तर हज़ार के अलावा, माफ़ कीजिए, B.Ed Vs BTC के अंदर भी कॉमन है, लेकिन क्या कोर्ट 28 जून 2018 से लागू करेगी, ये एक सवाल है। क्योंकि अभी तक कोर्ट ने जो कहा था अपने ऑर्डर के अंदर वो ये था कि कोई भी गजट तब तक वैलिड है जब तक वो पहली बार न्यायालय के माध्यम से रद्द नहीं कर दिया जाता। अब पहली बार कब हुआ था, तो 25 नवंबर 2021 को हुआ था, लेकिन वो राजस्थान सरकार ने जो याचिका दाखिल की थी उसके आधार पर किया था। ये बात तो तय है कि राजस्थान में अगर 25 नवंबर 2021 को गजट को रद्द कर दिया था तो उसके बाद पूरे देश के अंदर 28 स्टेट और 8 यूटीज के अंदर इसकी जानकारी नहीं मिली होगी और ना ही NCTE के माध्यम से इन सभी को जानकारी दी गई थी कि हमारा गजट रद्द कर दिया गया है। सबको जानकारी कब मिलती है? जब 11 अगस्त 2023 को सुप्रीम कोर्ट अपना फैसला सुनाती है और उसके आधार पर B.Ed करने वाले अभ्यर्थियों को प्राइमरी से बाहर कर दिया जाता है। फिर उसके बाद में NCTE 4 सितंबर 2023 को एक नोटिस जारी करती है सभी राज्यों को, जिसमें वो लिखकर जानकारी देती है कि हमारा जो गजट है वो रद्द हो चुका है और इसके आधार पर जो भी B.Ed करने वाले अभ्यर्थी हैं वो प्राइमरी शिक्षक भर्ती से बाहर हो जाते हैं।
तो यहाँ पे सभी छात्रों के अपने अपने तर्क हैं। कल हुई सुनवाई के आधार पर कुछ छात्रों का ऐसा कहना है कि 28 जून 2018 से इस गजट को रद्द हो जाने की तारीख से लागू किया जा सकता है सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर, लेकिन अभी इस पर मैं आपको सिर्फ क्वेश्चन मार्क ही लगा सकता हूं। उसकी वजह मैंने आपको बता दी कि 25 नवंबर की तारीख भी बहुत महत्वपूर्ण है, 11 अगस्त 2023 भी बहुत महत्वपूर्ण है, जो कि कोर्ट ने अपने ऑर्डर में खुद कहा है। तो इन बातों को अगर हम देखें तो शायद ये 28 तारीख से गजट को रद्द करने की जो जानकारी है वो नहीं होगी। लेकिन अगर कोर्ट कोई ऐसा आदेश देती है, लेकिन कोर्ट के पास ये अधिकार है, वो चाहें तो इसको रेट्रोस्पेक्टिव मोड में लागू कर सकते हैं। ये कोर्ट पर डिपेंड करेगा कि वो कब से लागू करना चाहते हैं। ज़्यादातर उम्मीदें जो 25 या फिर 11 तारीख की हैं, क्योंकि पहली बार गजट राजस्थान में रद्द हुआ था और उस ऑर्डर को चैलेंज किया गया था सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में, जिसमें फाइनली उस ऑर्डर पे मोहर लगा दी जाती है 11 अगस्त 2023 को। लेकिन अब इस मामले पर बिहार सरकार के माध्यम से एक याचिका भी दाखिल की गई है, जिसमें बीटीसी अभ्यर्थी भी चले गए, B.Ed अभ्यर्थी तो गए ही हैं। उन सभी मुद्दों पर 9 अक्टूबर को सुनवाई होने वाली है। उम्मीदें बहुत ज़्यादा हैं कि उसी दिन ये क्लियर हो जाएगा कि B.Ed Vs BTC का ऑर्डर कब से लागू होगा, जिससे कि जो B.Ed करने वाले अभ्यर्थी नौकरी कर रहे हैं या किसी भर्ती में चयनित हुए हैं या नौकरी मिलने वाली है, उन सभी के रास्ते साफ हो जाएंगे। जैसे कि आपकी केवीएस की बात की जाए, बिहार की बात की जाए, एमपी की या फिर उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की। ये पहला रास्ता है। दूसरा रास्ता ये हो सकता है कि NCTE के माध्यम से सुप्रीम कोर्ट में इसको लेकर जानकारी मांगी जाए और उसके आधार पर वो अपना एक नया गजट जारी कर दें, जिससे कि सभी राज्यों को पता चल जाए कि B.Ed Vs BTC मामले पर इस ऑर्डर को कब से लागू करना है। इससे ज़्यादातर जो विवाद होगा वो खत्म हो जाएगा, जो भर्तियां चल रही हैं उसमें भी क्लियर हो जाएगा, जो भर्ती हो चुकी हैं उनमें भी क्लियर हो जाएगा। ऐसे में राज्य सरकारें तो B.Ed के पक्ष में दिखाई दी हैं, लेकिन अभी NCTE B.Ed को लेकर कुछ नहीं किया है और ना ही केंद्र सरकार ने। राज्य सरकारें की अगर बात की जाए तो आपने देखा बिहार सरकार उनके पक्ष में है, छत्तीसगढ़ के अंदर की सरकार भी उनके पक्ष में है, मध्य प्रदेश के अंदर भी सरकार थोड़ा सपोर्ट कर रही है, ऐसा नहीं है कि नहीं कर रही है। तो कई राज्यों के अंदर सरकारें B.Ed का पक्ष में हैं, लेकिन कोर्ट अभी तक B.Ed के पक्ष में दिखाई नहीं दी है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का जो 11 अगस्त 2023 का ऑर्डर है उसको कोर्ट कहीं ना कहीं हर जगह इंप्लीमेंट करती हुई दिखाई दे रही है। लेकिन अगर बात की जाए केंद्र सरकार और NCTE की, अगर ये लोग चाहें तो इस विवाद को पूरे तरीके से ख़त्म कर सकते हैं, चाहे वो अध्यादेश या फिर आरटी एक्ट में संशोधन करके या इस मामले पर एक नया गजट जारी करके, और ये बता दें कि B.Ed Vs BTC को लेकर उनको आगे क्या करना है। तो ज़्यादातर जो मामले कोर्ट में लगे हुए हैं, चाहे वो यूपी के अंदर चाहे वो किसी भी राज्य के अंदर हो, वो क्लियर हो जाएंगे और जो सवाल है कि ऑर्डर कब से लागू होगा वो भी स्पष्ट हो जाएगा। अभी कोर्ट ने कल हुई सुनवाई में इस मामले को लेकर सोशल मीडिया पे ऐसी बातें चल रही थी कि क्या 28 जून 2018 से ऑर्डर लागू हो जाएगा, तो मैंने आपको क्लियर कर दिया है कि अभी बहुत ज़्यादा इस मामले पे कंफ्यूजन है कि ऑर्डर को कब से लागू करना है, क्योंकि कोर्ट ने खुलकर किसी ऑर्डर में जानकारी अभी नहीं दी है। और जब मामले दोबारा से कोर्ट में जा रहे हैं तो कोर्ट बार बार 28 जून 2018 की नोटिफिकेशन के आधार पर भर्तियों को अमान्य ठहरा रही है। ऐसा आपने बिहार सरकार की भी भर्ती में देखा था और ऐसा ही आपने कल हुई एमपी के अंदर सुनवाई में देखा। फिलहाल इस वीडियो के माध्यम से इतना ही। Thank you for watching this video.